हेलो दोस्तों, welcome to gkpharmacy channel. आज मैं लेकर आया हूँ ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के बारे में, जो कि लेक्चर फाइव है। आइए हम लोग इस टॉपिक को ध्यान से देखते हैं और ध्यान से पढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, आइए दोस्तों, तो पहले हम लोग जान लेते हैं कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया क्या होता है। पहले तो हम लोग बैक्टीरिया का जांच करने के लिए हम लोग क्रिस्टलाइन वॉलेट से हम लोग सस्टेन करेंगे, जिससे कि हम लोगों को पता चल पाएगा कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया किस कलर में होता है।
जो कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के बारे में है, ठीक है। ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया होता क्या है, इसका सेल मेम्ब्रेन किससे बना होता है तथा इसके उपयोग में कौन सा एंटीबायोटिक मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, ठीक है।
नहीं तो हम लोग नहीं समझ पाएंगे, बिना सस्टेन किए हुए हम लोग कैसे समझ पाएंगे, नहीं ना समझ पाएंगे।
और सबसे मुख्य जानकारी कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं।
वैसे ही हम लोग सस्टेन करेंगे तभी हम लोगों को पता चलेगा ताकि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया किस कलर में होता है।
ओके फ्रेंड्स,
ठीक है, तो हम लोग बैक्टीरिया को सस्टेन करते हैं। सस्टेन करने के बाद उसे डिप इन एल्कोहल, एल्कोहल में डिप करते हैं। और जो हम लोगों का क्रिस्टल वायलेट है जिसे हम लोग सस्टेन किए थे वो किस कलर में रहता है, पर्पल कलर में रहता है। उसे सस्टेन करने के बाद उसके कलर में कोई चेंज नहीं होता है, यानी ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया कलरलेस होता है। ठीक है, आइए एक इमेज के थ्रू आप लोगों को मैं एक अच्छे से समझाना चाहता हूँ अगले इमेज में। अगर बस ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का अगर सिर्फ स्ट्रक्चर रहेगा तो आप लोग नहीं समझ पाएंगे, इसलिए दोनों को कंपेयर कर कर मैं बताऊंगा, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, ग्राम निगेटिव के आउटर मेम्ब्रेन है, ग्राम निगेटिव में आउटर मेम्ब्रेन है, बट ग्राम पॉजिटिव में आउटर मेम्ब्रेन नहीं है, यानी बाहरी जो लेयर कवर होता है वो ग्राम पॉजिटिव में नहीं है। अब अगला टॉपिक देखिए, लिपोप्रोटीन प्रेजेंट है ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया में, बट ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया में लिपोप्रोटीन प्रेजेंट नहीं है। वैसे ही वैसे ही पेप्टाइडोग्लाइकेन, देखिए निगेटिव ग्राम निगेटिव में एक ही पेप्टाइडोग्लाइकेन है, बट ग्राम पॉजिटिव में चार हैं, यानी अनेक प्रकार के ग्राम पॉजिटिव में पेप्टाइडोग्लाइकेन रहता है। पेप्टाइडोग्लाइकेन यानी पेप्टाइड और शुगर दोनों प्रेजेंट रहता है, दोनों मिलकर पेप्टाइडोग्लाइकेन कहते हैं। स्पेस तो लगभग दोनों में समान ही रहता है, जिसे पेरिप्लाज्मिक स्पेस कहते हैं। अब साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन देखिए, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन भी ठीक ही रहता है। और एक पॉइंट और देखिएगा जो कि सबसे ऊपर हरे में है, जिसे लिपो पॉलीसेकेराइड बोलते हैं, यानी लिपिड और पॉलीसेकेराइड दोनों मिक्स रहता है। जैसे ग्राम नेगेटिव में कोशिका भित्ति में लिपिड बहुत अधिक मात्रा में मिलते हैं, और ग्राम पॉजिटिव में कहाँ एक भी देख रहे हैं, ऊपर हरे नहीं ना है, जो जो हरा है लिपोपॉलीसेकेराइड होता है। ठीक है, नीचे सिंबल में भी दिया है, आप देख सकते हैं। अगर आप लोगों को अच्छे से समझना है तो मैं एक दो इमेज दे दे रहा हूँ जिससे आप लोग समझ सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वाले इमेज में भी आप कंपेयर करके देख सकते हैं ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल और ग्राम निगेटिव का सेल वॉल। अब इसके बाद ये सब ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का नाम है जिसे आप नोट डाउन कर सकते हैं। ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया का ये डायग्राम है। ग्राम पॉजिटिव होने वाली बैक्टीरिया से डिजीज़ कौन कौन सा है? पहले तो बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस, जिसे दिमागी बुखार भी बोलते हैं, जिसे बैक्टीरिया के द्वारा ही दिमागी बुखार होता है। सेकेंड पॉइंट है निमोनिया। तीसरा पॉइंट है टीबी। टीबी यानी ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस किसके द्वारा होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा। फोर्थ पॉइंट है कॉलरा। कॉलरा में साइन सिम्टम भी देख सकते हैं क्या क्या होता है। फिफ्थ पॉइंट है इस स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन, इस इमेज के थ्रू भी आप देख सकते हैं। और सिक्स है और छठवां टॉपिक है हार्ट रिलेटेड डिजीज़। ओके, अब फिफ्थ पॉइंट की तरफ चलते हैं जो कि है ब्रेस्ट कैंसर। कैंसर के इमेज के थ्रू भी आप देख सकते हैं कैंसर कैसे कैसे वो ग्रो करता है। ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे मेडिसिन के बारे में, जो कि ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया हो जाने पर कौन कौन सी दवा चलाते हैं। जैसे बेंजाइवेल चलता है, ये कौन सा है? बेंजाइल पेनिसिलिन ग्रुप का ड्रग है, पेनिसिलिन ग्रुप का। अब आ गया क्लोस्टार टू फिफ्टी एम जी में आता है, ये चल सकता है। क्लोनिक एसिड जिसे क्लोक्सिलिन सोडियम कैप्सूल आईपी से ले सकते हैं। अगला एंटीबायोटिक है drugs Aloxi C V six two five यानी छः सौ पच्चीस M G, amoxicillin potassium clavulanate tablet I P, I P यानी इंडियन फार्माकोपिया, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। अगला एंटीबायोटिक ड्रग है दोस्तों जिसके नाम से आता है अलेजोल T B S eleven twenty, ये जो है ब्रांड नेम है। जैसे टोजावेक्टम है, इसके बारे में हम लोग बता रहे हैं। टोजावेक्टम किस किस ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अंदर में यूज़ होता है। अब आपके माने जाने दवा जैसे टोजावेक्टम का ये भी हो सकता है। दोस्तों ये दवा तो हर जगह उपस्थित है, हर मेडिकल स्टोर पर। जैसे मोनोसेफ एस बी हो गया, एस बी यानी सल्बेक्टम, जो कि सेफ्ट्रियाक्सोन है, ये तो नॉर्मल एंटीबायोटिक है, लेकिन जब बैक्टीरिया ग्राम पॉजिटिव हो उसमें सल्बेक्टम का यूज करके बैक्टीरिया को ग्रोथ को किल कर सकें या रोक सकें इसके यूज़ में। अजिथ्रोमाइसिन दो सौ पचास M G film coated tablet, ठीक है, वह इरेथ्रोमाइसिन टैबलेट बी पी दो सौ पचास एम जी। इसके बाद सिप्रोफ्लेक्सासिन फिल्म कोटेड टैबलेट जो कि रहता है पाँच सौ एम जी का। ये दवा बहुत फेमस दवा है। ओफ्लेक्सासिन टैबलेट I P यानी इंडियन फार्माकोपिया दो सौ एम जी में ऑक्सिन टू हंड्रेड के नाम से जाना जाता है, जो कि ब्रांड नेम है। इसके बाद आता है नॉरफ्लेक्सासिन टैबलेट 400 सौ में। इसके बाद आता है आप लोगों का लीवोफ्लेक्सासिन, यानी जो कि लीवरों में यूज कर सकते हैं ये दवा। लीवो में 500 के नाम से मार्केट में प्रेजेंट है। इसके बाद आता है अगला दवा vancomycin hydrochloride for injection USP, ठीक है, जो कि दोस्तों मार्केट में किस नाम से उपस्थित है, विंकोनेट, विंकोनेट नाम से आपको मार्केट में मिल जाएगा। अगला दवा है डॉक्सीसाइक्लिन कैप्सूल्स, जो कि 100 एम जी में होता है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद है आपका लेनिजोलिड टैबलेट आईपी यानी इंडियन फार्माकोपिया 600 एम जी में आपको जोलिड 600 एम जी में मिल जाएगा। ये सब जितनी भी दवा का नाम लिया ये सब स्टडी पर्पज़ के लिए, सिर्फ जानकारी के लिए ही बताया हूँ। अपने से कोई भी मेडिसिन या कोई भी एंटीबायोटिक दवा ना लें बिना प्रिस्क्रिप्शन के। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा दीजिए ताकि नया नोटिफिकेशन आपको जल्द का जल्द मिल जाए। Thank you दोस्तों।